हाँ जी, जय हिंद है सबको। मैं सुमित कुमार अपने यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। तो भाई साहब ऑन डिमांड बहुत टाइम से मैंने भी बोला हुआ था और बच्चे भी वेट कर रहे थे कि sir current affair, current affair and current affair. मैंने बोला था थारा भाई जोगिंदर इतने बढ़िया करंट अफेयर करा देगा, इतना बढ़िया करंट अफेयर करा देगा, कभी किसी ने सोचे ना होगे। So here we are with this marathon series. मैंने सोचा है कि मंथ वाइज बना दूंगा और मैं जानबूझ के इसको रिकॉर्डिंग रख रहा हूं मैं, because होगा क्या ना, इससे आपका टाइम बहुत बचेगा। जो चीज़ तीन घंटे में होनी चाहिए ना, वो चीज़ एक से डेढ़ घंटे में हो जाएगी, because मुझे कंटिन्यूसली बोलना है। और आपको एक बात का ध्यान रखना है, करंट अफेयर में जहां पे सिलेबस अनलिमिटेड होता है वहां पे आप ये मत सोचो कि मैं नोट्स बनाऊंगा। भाई ये मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं आपने मेरे साथ साथ क्लास अटेंड कर ली, आपको पीडीएफ इसकी मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, वहां से पीडीएफ रीड करनी है। क्योंकि भाई साहब कितना ही लिखते रहोगे कोई मतलब मतलब लॉजिक नहीं बनता उस चीज का। मतलब करंट अफेयर में कभी नहीं बोलता कि लिखना है, पीडीएफ के प्रिंट आउट भी नहीं निकलवाने आपको, सिर्फ फोन से रीड करना है। बिकॉज थोड़ी सी पिक्टोग्राफिक मेमोरी को काम करने का मौका दो, उससे आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे। इतना मुश्किल नहीं है। करंट अफेयर अपार है। कोई बंदा ये बोल दे कि इस किताब से पढ़ लो और एक भी करंट अफेयर नहीं छूटेगा, तो मैं बता रहा हूं आपको पागल बना रहा है वो। ऐसा कभी नहीं होता है। बेस्ट से बेस्ट हर कोई ट्राई करता है, वो ही मैं ट्राई कर रहा हूं, ठीक है। तो इसमें बेस्ट से बेस्ट मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। अब तक जितने एनडीए हुए हैं या इनफैक्ट कोई और भी बच्चा पेपर देता है मुझसे पढ़े करंट अफेयर, हमेशा बोलता है सर आपका पढ़ाया हुआ हमेशा आता है। तो बस दुआ करते हैं इस बार भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सबका पेपर जाए करंट अफेयर का। ये जितने भी सेशन आएंगे छह से सात सेशन रहने चाहिए मेरे हिसाब से। ये अप्रैल से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। सर अप्रैल से क्यों स्टार्ट कर रहे हो? भाई साहब नवंबर में पेपर मैं मान के चल रहा हूँ अक्टूबर में बन गया होगा, तो अप्रैल से अक्टूबर करंट अफेयर छह महीने का मोटा मोटा करंट अफेयर हो जाता है, थोड़ा सा ज्यादा ही हो जाता है। मुझे लगता है इतना इनफ है, ठीक है। बाकी पढ़ने को तो कितना ही पढ़ते रहो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बट मुझे लगता है इतना इनफ है पढ़ना। अगर टाइम बचता है, आप लोग डिमांड करोगे तो मैं थोड़े से पीछे वाले मंथ के भी ले आऊंगा, बट मुझे लगता है कि अप्रैल से सितंबर का मोटा मोटा करंट अफेयर या फिर अक्टूबर मिड तक का करंट अफेयर मुझे लगता है मोर देन सफिशिएंट है। तो चलो बिना किसी देरी के let's start with this current affair session. और हाँ, अगर अभी तक किसी ने सब्सक्राइब ना करा ना चैनल को, तो भाई साहब सब्सक्राइब कर देना। रिकॉर्डिंग में ज्यादा मेहनत लगती है, ज्यादा एफर्ट लगते हैं, पहले इसको बनाओ फिर एडिट करो। तो please do subscribe and share the video. Let's start it. तो भाई साहब सबसे पहला current affair, India US to focus on climate finance. इसमें आपको देखो न्यूज तो बहुत कुछ है, आपको क्या याद रखना है मैं इसमें आपको सीधा सीधा वो बताऊंगा, ठीक है। देखो जी, ये प्रकाश जावड़ेकर जी पहले हमारे एनवायरमेंट मिनिस्टर हुआ करते थे, अभी तो नहीं है। आपको इसमें याद रखना है यूएस के क्लाइमेट एनवॉय, ठीक है, जॉन कैरी जी इंडिया आए थे चार दिन की विजिट के उस, तब वो हमारे environment forest and climate minister जो उस टाइम थे जावड़ेकर जी, उनसे मिले, उन्होंने उन्होंने काफी कुछ इश्यूज के बारे में बात करी। चलो ठीक है, ये तो बाई चांस करंट अफेयर पूछ लिया जाए तो this is an important point. ये क्या पॉइंट है कि मैं एक बार ये लगा लेता हूं, हाँ ये रहा, India is the third largest emitter of CO2। आपको पहली बात तो कि CO2 आपको पता है कि भाई साहब कितना कुछ बिगाड़ रही है, CO2 की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग फलाना ढिमकाना। जब इंडिया थर्ड पे है तो फर्स्ट और सेकंड पे क्या होना चाहिए? मैं आपको कंटिन्यूसली होमवर्क देता रहूंगा और उम्मीद करूंगा कि आप वो होमवर्क करेंगे। अगर वो आपने होमवर्क ना करा तो भाई साहब फिर आप पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा, तो फिर ये मत सोचना अरे काश मैं होमवर्क कर लेता, ठीक है। तो भाई साहब इंडिया थर्ड पे है तो पहले पे यूएस है और सेकंड पे चाइना है, ठीक है। तो आपको एक तो ये करंट अफेयर याद रखना है। इसके अलावा इंडिया ने कार्बन एमिशन के कुछ अपने गोल्स वो रखे हैं, इंडिया ने कुछ अपने गोल्स रखे हैं। इंडिया ने बोला है कि हम 2.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर खर्च करेंगे 2015 से 2030 तक, ताकि हम अपना जो कंट्रीब्यूशन है CO2 में उसको कम कर सके। इसके अलावा कुछ और गोल्स आपको याद रखने हैं। इंडिया ने बोला है कि 175 गीगावाट ऑफ एनर्जी जो रिन्यूएबल एनर्जी होगी वो प्रोड्यूस कर लेंगे 2022 तक और 450 गीगावाट 2030 तक। This is very very important, paper में सीधा सीधा प्रश्न आ जाएगा, ठीक है जी। ओके, लीडर क्लाइमेट समिट क्या है जी? लीडर क्लाइमेट समिट यूएस ने होस्ट करी, जो बिडेन जी ने 40 वर्ल्ड के लीडर्स को बुलाया है, इंक्लूडिंग हमारे dear prime minister Narendra Modi ji कि भाई आप पार्टिसिपेट करो और ओवरऑल देखो कि किस तरीके से क्लाइमेट चेंज पे हम काम कर सकते हैं। एक होती है conference of party on climate change, एक होती है conference of party on climate change. इस साल की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहां पे होने जा रही है? अक्टूबर 31 से लेकर नवंबर 14 तक की वो प्लान्ड है। तो बताओ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कौन से कंट्री में और कौन से सिटी में होने जा रही है। आपका होमवर्क, और मेरे साथ आपको होमवर्क मिलता रहेगा, आपको कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। Prime minister Modi releases Hindi translation of Odisha Itihas. Odisha इतिहास का हिंदी ट्रांसलेशन। भाई सबसे पहले बात तो ये बुक पहले इंग्लिश एंड उड़िया में अवेलेबल थी, अब इसको ट्रांसलेशन हिंदी में भी कर दिया गया है, ठीक है। तो ये ट्रांसलेशन किसने करी है? शंकर लाल पुरोहित। आपको नाम याद रखना है कि पेपर में कैसे देखो, अगर मोदी जी इस बुक को लॉन्च ना करते ना तो शायद जरा इंपॉर्टेंट ना बनता, लेकिन उन्होंने लॉन्च कर दिया है तो नाउ इट बिकम इंपॉर्टेंट. तो शांतिलाल पुरोहित आपको नाम याद रखना है। चलो जी, इस बुक को इनिशियली किसने लिखा था? इनिशियली किसने लिखा था? उत्कल केसरी। उत्कल केसरी किनको बोला जाता था? डॉक्टर हरे कृष्णा महताब। डॉक्टर हरे कृष्णा महताब, उन्होंने इनिशियली इसको उड़िया में लिखा था, ठीक है जी। वो उस टाइम जेल वेल काट रहे थे जब उन्होंने इसको लिखा था, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। टीका उत्सव, कोविड 19 वैक्सीनेशन ड्राइव, पेपर में आ सकता है कि टीका उत्सव हमने कब बनाया। मोदी जी ने बोला था कि हमें टीका उत्सव बनाना चाहिए, काफी उनको क्रिटिसिज्म भी झेलना पड़ा था कि मतलब ऐसी चीज को आप उत्सव कैसे बना सकते हो, लेकिन चलो जो भी है उनका मोटिव ये था कि एक दिन ऐसा मतलब फिक्स करेंगे, नोट दिन एक्चुअली उन्होंने तो वीक फिक्स कर दिया था कि अप्रैल ग्यारह से टीका उत्सव vaccination festival held between April ग्यारह टू अप्रैल चौदह। ये डेट आपको याद रखनी है ताकि ज्यादा से ज्यादा हम वैक्सीनेशन कर सके। टीका उत्सव का ये मोटो था, आपको मोटो भी पता होना चाहिए, ये डेट भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है जी। पीएम मोदी जी ने इस चीज को वो करा था, आ, मतलब एडवोकेट करा था, करो भाई ये सब। This is freedom of navigation operation. Paper में प्रश्न आ सकता है, recently freedom of navigation operation कौन सी कंट्री ने कौन सी कंट्री ने अरेबियन सी में करा है? तो भाई साहब ये करा है यूएसए ने। क्या हुआ बेसिकली, यूएसए की एक वॉरशिप थी, वो घुसी आई इंडिया की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में। अच्छा, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होते हैं? दो सौ नॉटिकल माइल्स तक हर कंट्री की अपनी इकोनॉमिक जोन है, वहां पे वो इकोनॉमिक एक्टिविटी कर सकता है। लेकिन क्या बाहर के शिप्स उसमें जा सकते हैं? यस, रेगुलर ऑपरेशन में जा सकते हैं, स्पेसिफिकली जा सकते हैं। अब वॉरशिप आगे थोड़ी सी टेंशन बन जाती है, वैसे कुछ होना जाना नहीं था, वैसे एज पर इंटरनेशनल लॉज वो जा सकता है, बट इन मतलब इंडिया का कहना है कि पहले हमसे परमिशन लेना चाहिए था। वो वाली बात है हुमा कुरैशी वाली, ठीक है, कि परमिशन तो लेना चाहिए था ना, परमिशन काहे नहीं लिए <laughs> तो वो वाला सिस्टम है। चलो जो भी है, परमिशन नहीं लिया उन्होंने, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कौन से कंट्री ने रिसेंटली ये काम करा है, बस इतना याद रखना, ज्यादा नहीं। Next is unique land parcel identification number, this is also very very important. ये जैसे अपना आधार होता है ना यार, वैसे वैसे ही प्रॉपर्टी का भी एक नंबर बनेगा। अब हर एक यूनिक लैंड आइडेंटिफिकेशन नंबर बनेगा, ठीक है। इस स्कीम को दस स्टेट्स ने लॉन्च करा है। ये भाई जो भी मान लो इतना पोर्शन है किसी लैंड का, उसका एक मतलब जैसे अपना आधार नंबर है वैसे उसका मतलब इसको बोल सकते हैं आधार फॉर लैंड। तो यूपीएलआई के फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, ये आधार फॉर लैंड होगा, चौदह डिजिट न्यूमेरिक नंबर होगा, बस इतना ही बहुत है मेरे हिसाब से, इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है। मैं जो पहले करंट अफेयर को डिटेल डिटेल में पढ़ाया है, अब मैं उनको शॉर्ट शॉर्ट में पढ़ा रहा हूँ कि आपको current affair point of view से, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या जानने की जरूरत है, बस वही पढ़ा रहा हूँ, इससे ज्यादा नहीं पढ़ा रहा मैं, ठीक है। This is project rehab. ये रिहैब प्रोजेक्ट पहली बात तो कौन से एनिमल से रिलेटेड आपको ये पता होना चाहिए, फोटो समझ में आ रहा होगा, हाथी मेरे साथी से ये प्रोजेक्ट रिलेटेड है। तो प्रोजेक्ट रिहैब क्या था, ध्यान से सुनो भाई। नितिन गडकरी जी ने, जो कि road and road transport and highway minister है, उन्होंने बोला कि भाई साहब खादी विलेज एंड इंडस्ट्रीज का प्रोडक्ट प्रोजेक्ट KVIC का प्रोजेक्ट था रिहैब। ये भाई क्या प्रोजेक्ट था कि आपको पता है कि बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट होते हैं between humans and animals, between humans and animal बहुत ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट होते रहते हैं। तो ऐसे ही इसके साथ हाथी के साथ कॉन्फ्लिक्ट होते हैं बिकॉज इनका एक फिक्स रूट होता है, वहां से जाते हैं, बीच में एक्सीडेंट वैक्सीडेंट ये सब चीजें हो जाती है। प्रोजेक्ट रिहैब ने क्या करा कि इस कॉन्फ्लिक्ट को कम करेंगे, तो उनका रास्ता बदलने की कोशिश करी। रास्ता कैसे बदले? बी बॉक्सेस से बदला। बी बॉक्स जहां पे होगा हाथी वहां पे नहीं जाएगा, तो जानबूझ के बी बॉक्स रख के उनका रास्ता बदल दिया। नाउ वो कॉन्फ्लिक्ट रुक गया, जहां पे ह्यूमंस का था इनका था, कॉन्फ्लिक्ट रुक गया and ultimately project rehab was successful. चलो जी, बेहतरीन होगी बात। Three branded Rose finch, new bird species of India. Okay, तो पहली बात तो पता होनी चाहिए कि ये स्पीसीज कहाँ पे मिली है और नाम वाम, ये इससे ज़्यादा जानने की मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है। ये ये एक स्पीसीज है बर्ड की, ठीक है। ये finch birds are found in whole bird whole world except Australian polar region, ठीक है जी। अभी कहाँ पे मिली है? रेजिडेंट ऑफ, वैसे जो वो है दैट इज साउदर्न चाइना, अच्छा भूटान में। ये पहले ये जो मिली थी नॉर्थ ईस्ट में मिली थी, अब भी वहीं पे मेरे हिसाब से है ये, अब भी वहीं पे मिली हमें अरुणाचल प्रदेश यानी नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में हमें मिली है। वहां पे ये बेसिकली है क्या ना, चाइना और भूटान में घूमती रहती है, तो अब हमें ये जो स्पीसीज है वो यहाँ भी मिल गई है। चलो जी, बेहतरीन हो गया मामला, एकदम ओपी हो गया, इससे जानने की जरूरत नहीं है। इंडिया सेचेल्स की हाई लेवल मीटिंग हुई, तो ऑब्वियसली हाई लेवल में अपने प्यारे नरेंद्र दामोदरदास मोदी जी जाएंगे, ठीक है। मतलब ये वर्चुअल मीटिंग के चलते उनके सारी ट्रिप्स कैंसिल हो गई, लेकिन चलो कोई बात नहीं, जो भी है अब दोबारा उनकी उड़ानें भरनी शुरू हो गई है। यूएसए भी जाके आए हैं रिसेंटली अभी वो। चलो जी बेहतरीन। एक मुझे समझ में नहीं आता कि जैसे वो वापस आए ना तो दिल्ली में होर्डिंग्स लगे हुए थे मोदी जी की वापसी आने पे वो खुश, मतलब भाई साहब यूएसए की मीटिंग में होकर आए, इसमें मतलब खुशी किस चीज़ की है, मतलब पता नहीं, आई हैव नो आइडिया। लेकिन चलो जो भी है बेहतरीन है, कुछ अच्छा ही होगा, मोदी जी कर रहे हैं तो कुछ अच्छा ही कर रहे होंगे, नहीं। <laughs> तो हमने सेचेल्स को गिफ्ट प्रेजेंट करे। क्या क्या गिफ्ट प्रेजेंट करे मैं आपको बताता हूं। एक तो magistrate court building of Seychelles, ये हमने उन, उनकी बनाई है, ये इसका हमने मतलब इसका मोदी जी ने इनोग्रेशन करा है। इसके अलावा कुछ और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स भी हमने वो करे हैं। इसके अलावा फास्ट पेट्रोलिंग वेसल, ठीक है, ये हमने उनको गिफ्ट करा। एक सोलर प्लांट वन मेगावाट कैपेसिटी जिसकी है, ठीक है, वो हमने उनको गिफ्ट करा है। और इसके अलावा कोविडशील्ड वैक्सीन भी हमने उनको दी पचास हजार से। सेचेल्स कहाँ पे लोकेटेड है आप देख सकते हो, लोकेटेड इन अफ्रीका, ठीक है। लोकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बच्चे। आगे चलते हैं, ये देखो Asian Development Bank, Asian Development Bank ने अप्रूव करा कितने यूएस डॉलर चार सौ चौरासी मिलियन मिलियन। देखो है क्या ना, आपको ये वर्ड वो तो याद नहीं रखना है, लेकिन कि अभी अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किसको लगभग 500 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव करा है किस प्रोजेक्ट के लिए, तो the project is C K I C Tamil Nadu. मैं पूछोगे सर सी के आई सी क्या है, मैं होमवर्क भी दूंगा इस क्वेश्चन में। C K I C stand for Chennai Kanyakumari industrial corridor. Paper में उल्टा भी आ सकता है कि सी के आई सी प्रोजेक्ट के लिए कौन से बैंक ने रिसेंटली लोन पास कराया, तो एडीबी ने पास कराया। आपका होमवर्क है जो आप कमेंट में लिखोगे एडीबी का हेडक्वार्टर कहां पर है। चलो जी, और एडीबी में सबसे ज्यादा शेयर कौन सी कंट्री का है, ये आपका होमवर्क हो गया, ठीक है। तो भाई 590 किलोमीटर तक का हाईवे होगा, स्टेट हाईवे होगा, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है industrial corridor between Chennai and Kanyakumari, ठीक है। ओहो ओहो ओहो, या तो मैंने दे दिया ये। <laughs> अच्छा, ये थोड़ा सा ऊपर चला गया। इंडिया ने नीदरलैंड के साथ पार्टनरशिप करी है। पेपर का प्रश्न सीधा सीधा ऐसे आ सकता है कि इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ पार्टनरशिप करी in water management, basically water crisis को या फिर वाटर को अच्छे तरीके से मैनेज करने के लिए, मतलब Netherland is the one of the best country, ठीक है। तो नीदरलैंड के साथ हमने ये इनके साथ वो करा है, मतलब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करी, बस इतना इंपॉर्टेंट है। Supreme Court, adults are free to choose their religion, ये अभी न्यूज में था। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, तो जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया तो तभी ये फ्रीडम टू रिलीजन न्यूज में आ गया। तो फ्रीडम टू रिलीजन के कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है वो आपको पता होना चाहिए। आर्टिकल 25 से 28 हमारे फंडामेंटल राइट्स के अंदर आर्टिकल 25 से 28 से बोलता है हर इंसान अपना धर्म चुनने के लिए फ्री है, उस धर्म को प्रोपोगेट भी कर सकता है यानी फैला भी सकता है, उसके नाम पे प्रॉपर्टी भी खरीद सकता है, उसको काम करेगा तो थोड़ी सी टैक्स में रिबेट मिलेगी। हर बंदे को ये अधिकार है और हर यूथ को ये अधिकार है कि अपने अकॉर्डिंग वो अपना धर्म चुन सकता है। So it is very very important from your exemption point of view as well as from your polity syllabus point of view. Volcano eruption southern Caribbean, देखो जहां जहां पे वोल्केनो इरप्ट करे ना वो वो देख लो। दो तीन चीज आपको पता होना चाहिए। आपको कमेंट में मुझे बताना है कि highest volcano of the world कौन सा है, दूसरा इंडिया में एक्टिव वोल्केनो कहां पर है। दो आंसर। मैं जो जो आपको क्वेश्चन दे रहा हूं, अगर मुझे इनके आंसर नहीं मिले मैं अगले पार्ट से नहीं बनाऊंगा। इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं, थोड़ी सी मेहनत आपसे भी चाहता हूं, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। इन सब के आंसर्स मैं यहाँ पे लिख भी सकता हूँ, लेकिन आपको पता है सीधा स्पून फीडिंग करना मेरा मतलब मैं विश्वास नहीं करता हूँ उस चीज़, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत आप भी करो, जो जो क्वेश्चन बोल रहा हूँ चाहे कमेंट मत लिखो, लेकिन यार एटलीस्ट उस होमवर्क को करो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो, ठीक है जी। तो ला सोरफेयर वोल्केनो कहाँ पे लोकेटेड है? कैरेबियन आइलैंड में लोकेटेड। बस इतना ही आपको जानने की जरूरत है। रिसेंटली इरप्ट हुआ, पेपर में प्रश्न कैसा आ सकता है, recently one volcano has been erupted, तो नाम क्या है, कहाँ पे लोकेशन है, इस टाइप के प्रश्न नॉर्मली पूछे जाते रहे हैं। कैरेबियन आइलैंड की लोकेशन दे रखी है, ठीक है जी। वर्ल्ड होम्योपैथी डे कब मनाया जाता है? अप्रैल 10 को मनाया जाता है। किसकी एनिवर्सरी होती है? डॉक्टर सैमुअल हेमन की एनिवर्सरी होती है। और इस बार की थीम क्या है? इंडिया की थीम थी homeopathy road map for integrative medicine. भाई होम्योपैथी अपने आप में एक बहुत ही बड़ी फील्ड है, बेटर फील्ड है, लोग होम्योपैथी उसको एक्सेप्ट भी करते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। तो मतलब बस इतना ही पता हो कि होम्योपैथी डे कब मनाया जाता है, इस बार की थीम क्या है, तो मेरे हिसाब से काम आपका बन जाना चाहिए। चलो next is nation wide COVID 19 vaccination awareness campaign launch करी। किसने लॉन्च करी? It has been launch by Indian National Young Academy of Sciences, ठीक है। तो बस यही आ जाता है कि किसने लॉन्च करी, तो Indian National Young Academy of Sciences ने लॉन्च करी कोविड 19 वैक्सीनेशन अवेयरनेस कैंपेन। नाम ही ये है, मतलब कुछ अलग से नाम नहीं दिया गया है, ठीक है। कोविड 19 वैक्सीनेशन अवेयरनेस कैंपेन ही नाम दिया गया है। यूएई यूनाइटेड एमिरेट्स ने फर्स्ट फीमेल एस्ट्रोनॉट फर्स्ट फीमेल एस्ट्रोनॉट को नॉमिनेट करा है। इनका नाम है Nora Al Matrooshi. Nora Al Matrooshi mechanical engineer है ये, ठीक है। इनकी एज भी कहीं तो लिखी थी, मतलब बहुत ही कम एज थी। तो मैं उस जब ये न्यूज़ मैंने पढ़ी थी मैं सोच रहा था कि यार मैं क्या ही कर रहा हूँ जीवन में, देखो ये क्या अचीव कर गई। लेकिन चलो ठीक है, अब तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा ठीक ठाक तो कर ही रहे हैं, टच वुड जीवन में इतने बच्चों को ऑफिसर बना रहे हैं। चलो हाँ जी, लिटिल गुरु, आपको पता होना चाहिए कि लिटिल गुरु क्या है। लिटिल गुरु बेसिकली बच्चे एक ऐप है जो खेलते खेलते संस्कृत सिखा देगी। संस्कृत अपनी भाई साहब कल्चरल भाषा, मतलब संस्कृत की इंपॉर्टेंस हम सब जानते हैं, ठीक है, लेकिन हम किसी को भी संस्कृत आती नहीं है। तो ये एक ऐप है जो खेलते खेलते आपको संस्कृत सिखा देगी। तो नेम is little गुरु बच्चे, ठीक है जी, ओके। किसने बनाई ये सब भी चीजें आ रखी है। इरावदी डोल्फिन, ठीक है, इनका जो वो है क्या नाम है काउंट है चिल्का लेक में बढ़ गया है। तो आपको पता होना चाहिए इरावदी डोल्फिन कहाँ मिलती है, इरावदी रिवर में मिलती है, चिल्का लेक में मिलती है। चिल्का लेक इंडिया की बिगेस्ट लेक है, ब्रैकिश वाटर लेक है। Pulicat lake second largest lake है इंडिया की। इसके अलावा फ्रेश वाटर जो लेक है दैट इज वुलर लेक। तो आपको ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए यहाँ से आपको, ठीक है। अच्छा हाँ, इट इज ऑल्सो लगून, ठीक है, and it is second largest lagoon of the world. आपको बताना है फर्स्ट लार्जेस्ट कौन सा है। ओके, आर्टेमिस प्रोग्राम, तो आपको पता होना चाहिए कि जो आर्टेमिस प्रोग्राम है ये पहली बात तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन द्वारा स्टार्ट करा गया है आर्टेमिस प्रोग्राम, पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात आपको ये पता होनी चाहिए कि इस बार अलग क्या है। तो नासा द्वारा स्टार्ट करा गया प्रोग्राम है, ये कह रहे हैं अंडर आर्टेमिस प्रोग्राम पहले person of colour, person of colour का मतलब है जो नॉन व्हाइट है, ठीक है। नॉन व्हाइट आपको पता होगा, ब्रिटिशर, अमेरिकन, ये सब लोग जो व्हाइट में आते हैं, तो नॉन व्हाइट को बोलते हैं पर्सन ऑफ कलर। तो मुझे तो वैसे बहुत ही ये गलत चीज लगती है कि आप ऐसे स्पेसिफाई क्यों कर रहे हो, मतलब आपने तो पहले अलग निकाल दिया ना, तो यही सबसे बड़ी गलती है। लेकिन खैर जो भी है, अपने हाथ में जितना है उतना तो हम <laughs> कर ही रहे हैं, तो ठीक है। ये कह रहे हैं कि पहले person, first person of colour on the surface of the moon under its Artemis programme ये भेजेंगे, ठीक है। इसके अलावा NASA will also land first women on the moon under its programme, ठीक है जी। तो ये होगा आर्टेमिस के अंदर। वैसे अट्ठारह एस्ट्रोनॉट्स को भेजने वाले हैं। ये देखो जी ट्वेंटी बहुत न्यूज़ में रहता है, तो ये फोटो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, आप इसको रेफर कर सकते हो। जी सेवन कंट्री क्या है, पहले जी एट हुआ करता था, फिर रशिया निकल गया दो हज़ार चौदह में, तो जी सेवन हो गया। जी ट्वेंटी क्या है ये आपको पता होना चाहिए। जी ट्वेंटी का मैं बेसिक मतलब बता दूं, जी ट्वेंटी जो होता है ये वर्ल्ड की टॉप ट्वेंटी इकोनॉमीज जो है इन्होंने मिलकर बना रखा है जी ट्वेंटी ग्रुप। ये दो हज़ार आठ की क्राइसिस के बाद ज़्यादा एक्टिव हुआ। अब वर्ल्ड लीडर इसको सीरियसली लेते हैं। पहले क्या होते थे, आरबीआई के गवर्नर, जैसे सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स वगैरह जाते थे, लेकिन अब तो मेन पीएम वगैरह, प्रेसिडेंट वगैरह जाते हैं इसमें, ठीक है। तो क्या है, यही मैंने आपको यहाँ पे बताया है। Okay, Nomadland a film by Chloe Zhao, ठीक है, बहुत प्राइजेस मिले हैं। तो ये बाफ्टा अकेडमी द्वारा प्राइज दिए गए हैं। तो ये वो है कि नोमैड लैंड ने best picture, best director, best actor and best cinematography का अवार्ड मिला। तो that is why Nomadland becomes very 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 important. And ये जो चोले जाओ है, she become the first women of colour and the second women to win BAFTA for best director. ये न्यूज बड़ी थी इसलिए मैंने करंट अफेयर में डाला था। पहली वुमेन ऑफ कलर मैंने बताया वही है, नॉन वाइट, ठीक है, मैं ब्लैक नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ नॉन वाइट, ठीक है। ये है, ये है डायरेक्टर चोले जाओ। चलो ओके, बेहतरीन। सुशील चंद्र हमारे आज के, मतलब ये तो पहले की न्यूज़ है ना, तो हमारे जो आज के टाइम पे इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, he is Sushil Chandra ji, very very important. मैं इसके साथ साथ आपको ये भी होमवर्क देता हूँ कि अपने आज के टाइम पे एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और दो इलेक्शन कमिश्नर है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम मैंने बता दिया, दो इलेक्शन कमिश्नर का नाम भी आने वाले टाइम में किसी ना किसी करंट अफेयर में मिल जाएंगे, बिकॉज दोनों रिसेंटली रिसेंट अपॉइंटमेंट है, तो आपको नाम पहले से बता देना कौन है वो। तो सुशील चंद्र हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, इससे पहले सुनील अरोड़ा हुआ करते थे भाई साहब, ठीक है। आर्टिकल 324 से 329 तक बात की जाती है रिगार्डिंग इलेक्शंस, ठीक है। तो उसमें भी Election Commission of India, Election Commission of India के बारे में आपको चार पांच बातें पता होनी चाहिए कि भाई साहब पार्लियामेंट के इलेक्शन यानी लोकसभा के, राज्यसभा के, प्रेसिडेंट के, वाइस प्रेसिडेंट के, इसके अलावा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन भाई साहब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कराता है। स्टेट इलेक्शन कमीशन का जो काम होता है पंचायती एंड म्यूनिसिपैलिटी इलेक्शंस कराना होता है, ठीक है। तो this is very very important, ये आर्टिकल जो मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। इंडिया एनर्जी डैशबोर्ड ये क्या है? One stop destination for Indian energy data. India का एनर्जी का डेटा एक जगह पे, इंडियन एनर्जी डैशबोर्ड किसने लॉन्च करा? It has been launched by NITI Aayog. तो दिस इज इंपॉर्टेंट कि नीति आयोग ने ये करा बच्चे। ओके, ये है Central Asia, Uzbekistan and Kazakhstan ने ट्रांस बॉर्डर ट्रेड सेंटर, दोनों ने अपने बॉर्डर पे ट्रेड सेंटर बनाया है, बहुत बड़ा ट्रेड सेंटर बना है। रीजन पता है, दोनों कंट्री के बीच में ट्रेड बढ़ाने के लिए करा होगा। तो कौन सी दो कंट्री ने करा है आपको ये नाम पता होना चाहिए बच्चे। तो कजाकिस्तान एंड उज्बेकिस्तान ने करा है। मैप पे जाके एक बार इनको देख लोगे तो जिंदगी के मजे आ जाओगे, मजे आ जाएंगे। 2021 की ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट, 2021 की ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट, चलो जो भी है, इस ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट के तहत ये मैंने नहीं डाली क्या? हाँ हाँ डाली हुई डाली हुई है। ये किसने पब्लिश करी है बच्चे? International Food Policy Research Institute ने पब्लिश करी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। किसने पब्लिश करी ये इंपॉर्टेंट। इस बार की थीम क्या थी ये important, transport food system after COVID 19, ठीक है। क्या है इसकी रिपोर्ट, क्या है कि भाई साहब आज के टाइम पे 95 मिलियन जो लोग हैं एक्सट्रीम पॉवर्टी में रह रहे हैं, ज्यादातर लोग अफ्रीका में रहते हैं, सेकंड नंबर पे एशिया में रहते हैं। इंडिया में बहुत ज्यादा लोग पॉवर्टी में रहते हैं। थोड़े टाइम पहले की रिपोर्ट थी कि इंडिया में रोज लगभग 18 लाख, पहले 27 लाख थे, 27 लाख से हम 18 लाख पे आ गए कि रोज भूखे सोते हैं। This is the level of poverty in India. आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत ज्यादा मतलब रटने का आइटम हो रहा है, लेकिन एक्चुअल बच्चे क्या है, आपको रटना नहीं है, बस ये सुनना है और एक बार लास्ट में पीडीएफ से गो थ्रू कर जाना है, एमसीक्यूज में कराऊंगा वो कर लेना है, इससे ज्यादा नहीं करना है। और ज्यादा टेंशन लेके करंट अफेयर को बिल्कुल नहीं करना, बिल्कुल करोगे होगा नहीं। करंट अफेयर अनलिमिटेड है, मैं आपको लिमिटेड कंटेंट दे रहा हूं, तो शांति से वो चीज कर लीजिए, हो जाएगी, बहुत प्यार से हो जाएगी, ठीक है जी। तो ओडेसी, ओडेसी ने 20 साल कंप्लीट करे, ये एक ओडेसी द्वारा ली गई इमेज भी रिलीज करी है नासा ने। तो ये है क्या, ये अच्छा ओडेसी वो है आ, क्या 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 था क्या था क्या था वो था कि सबसे लंबे टाइम तक रहने वाला, हाँ यस, लॉन्ग लास्टिंग स्पेसक्राफ्ट है जो मार्स पे रहा है till date. It is the long lasting spacecraft जो कि मार्स पे रहा है, तो ये इसलिए आपको नाम पता होना चाहिए ओडेसी। ओके चलो जी, बेहतरीन। Mars looked electric blue in the image, ठीक है, चलो बहुत ही बेहतरीन था ये। ई सेंता ये क्या है आपको पता होना चाहिए। ई सेंता किस लिए है, पेपर में प्रश्न आ सकता है कि ई सेंता रिसेंटली लॉन्च करा गया प्लेटफॉर्म किस लिए है। ये मरीन प्रोडक्ट्स की ट्रेडिंग बढ़ाने के लिए बच्चे यूज करा गया प्रोडक्ट्स है, मतलब वो है ई संता, ठीक है जी। अब जितने भी एक्वा फार्मर्स है वो अपना प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं वाया ई संता प्लेटफॉर्म, अलग अलग लैंग्वेज में करा गया है सो that buyer और सेलर जो है आराम से कोऑर्डिनेट कर सके। अंबेडकर जयंती अप्रैल चौदह को। अंबेडकर जी के बारे में कितनी बातें बताऊं उतनी कम है। Ambedkar ji is known as doctor B R Ambedkar is known as father of Indian constitution, he is known as architect of Indian constitution, he was heading the drafting committee, he was the first law minister of India. उस टाइम के सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग, इतनी सारी डिग्री इनके पास में थी। अप्रैल चौदह को इक्वलिटी डे के रूप में भी बनाया जाता है। He is famous known as Baba Saheb, ठीक है, मतलब बहुत कुछ है इनके बारे में। तो मेरे हिसाब से हिस्ट्री में और पॉलिटी में मैंने इनके बारे में बहुत कुछ पढ़ाया है। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी इन्होंने मतलब इस्टेब्लिश करी थी, ठीक है, बहुत कुछ है, मतलब मतलब ज़बरदस्त। इसके अलावा this is also very important, article 32 को बी आर अंबेडकर जी ने बोला था heart and soul of Indian constitution, right to constitutional remedy है आर्टिकल 32, उनको heart and soul of Indian constitution बोला था डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने। ये क्या हो गया, अच्छा चलो पता नहीं क्या कह रहा था, चलो जो भी है। रायसीना डायलॉग, रायसीना डायलॉग होता है रायसीना हिल पे लोकेटेड प्रेसिडेंट हाउस, दिख रहा होगा आपको प्रेसिडेंट हाउस, आपने कभी नोट करा हो प्रेसिडेंट हाउस थोड़ा सा हिल पे लोकेटेड एलिवेटेड, तो वो रायसीना हिल है बच्चे, that is why इसका नाम होता है रायसीना डायलॉग। ये क्या है, इंडिया ऑर्गेनाइज करता है इसको, ministry of external affairs and observe research institute मिलके इसको वो करते हैं। This is in geopolitical event, इसमें अलग अलग कंट्री के लोग आते हैं, मिलते हैं, बस जो भी है। Theme virtual world outbreak outliers and out of control, ठीक है जो भी है। कंट्री चेस्ट क्या होता है, रिसेंटली न्यूज में इसलिए था बच्चे बिकॉज यहाँ से चोरी हो गई थी लगभग चार करोड़ रुपए की। कंट्री चेस्ट ऐसी जगह है जहाँ अलग अलग जो आरबीआई ने बना रखी है, जहाँ पे पैसा बेसिकली रखा जाता है और वहाँ से बैंकों में सप्लाई करा जाता है। तो करेंसी चेस्ट आपको क्या क्या होती है करेंसी चेस्ट, आपको ये पता होना चाहिए। आईटीसीएन प्रोग्राम किसने लॉन्च करा? National Institute of Urban Affairs ने। Infant toddler and care giver friendly neighbourhoods, ठीक है, ये प्रोग्राम है। प्रोग्राम का नाम किसने दिया है बच्चे? मैंने बता दिया आपको, National Institute of Urban Affairs ने इसको लॉन्च करा। क्या है भाई, सभी कैपेसिटी जो यंग प्रोफेशनल्स हैं एंड ऑफिशियल्स हैं उनके अंदर क्वालिटीज डेवलप करी जाएगी ताकि वो फैमिली फ्रेंडली हो सके, ताकि आसपास में नेबरिंग में भी कभी जरूरत पड़े केयर देने की बच्चों को तो वो दे सके, ठीक है। Deadly algae kills 4000 tons of salmon in Chile. तो आपको पेपर में प्रश्न कैसे आएगा, recently salmon fish has been killed because of algae, कहाँ पे? तो जी चिले पे, चिले होना चाहिए, मतलब इस टाइप के घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। यही बात मैंने लिखी। या फिर एल्गी ब्लूम अभी आया था, वो कौन से आया था, ये सब चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये ये मैं आपको वो नहीं दिखा रहा हूँ मैं <laughs> देखो यहाँ पे थोड़ा सा हल्का पड़ गया है, ये मैं आपको फरारी या पोर्शे कुछ नहीं दिखाना चाह रहा हूँ। This is what about e fuel, वहाँ थोड़ा सा वाइट में था वो लाइट पड़ गया, ठीक है। तो Porsche collaborated with Siemens Energy to produce e fuel e fuel by 2022। E fuel product करने की वो बात हो रही है। जो प्रोजेक्ट का नाम है ई फ्यूल प्रोडक्शन का, this is known as Haru Oni project. Haru Oni project ये कह रहा है कि एक लाख तीस हजार लीटर ऑफ ई फ्यूल बनाएंगे 2022 तक, ठीक है। इसको बनाने की कॉस्ट काफी ज्यादा है बच्चे। ई फ्यूल एक कॉम्प्लेक्स हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। तो ई फ्यूल मतलब इलेक्ट्रोफ्यूल, ठीक है। तो काफी देख लो आप क्या है, पहले वाटर, हाँ वाटर को पहले हाइड्रोजन ऑक्सीजन में तोड़ेंगे वाया विंड एनर्जी, ठीक है। फिर हाइड्रोजन को कंबाइन करा जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंप्रेस्ड फॉर्म में, ठीक है। मिथनॉल बनाया जाएगा, मिथनॉल को फर्दर कन्वर्ट करा जाएगा गैसोलाइन में, ठीक है, और फलाना ढिमकाना जो भी है, ठीक है। दस यूएस डॉलर पर लीटर, दस यूएस डॉलर, सात सौ रुपये, आए हाय मर गया भाई साहब, क्या करें। और ये तो प्रोडक्शन है, बाहर आते आते तो पता नहीं क्या हो जाएगा। <laughs> अभी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करा है with Microsoft for for farmer welfare. आपको ये क्वेश्चन सीधा सीधा आएगा, फॉर फॉर फार्मर वेलफेयर अभी रिसेंटली कौन सी कंपनी के साथ, कौन से बिगेस्ट जायंट के साथ हमने ये साइन कराया, तो आपको पता होना चाहिए किसके साथ कराया बच्चे, माइक्रोसॉफ्ट के साथ साइन कराया, ये आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। ये प्रोजेक्ट क्या है, it will concentrate on technology based agriculture. भाई साहब बढ़िया से बढ़िया टेक्नोलॉजी से किस प्रकार से एग्रीकल्चर करा जा सकता है, मतलब ये ऑब्वियसली इनका मोटो रहेगा। चलो ओके, आपको माइक्रोसॉफ्ट याद होना चाहिए बस इसमें। हिमाचल डे सेलिब्रेट करा जाता है बच्चे पंद्रह अप्रैल को, ठीक है, पंद्रह अप्रैल को। हिमाचल प्रदेश की जो स्थापना हुई थी, पहले हिमाचल प्रदेश आप सबको पता होगा कि यूनियन टेरिटरी के अंडर आता था, यूनियन टेरिटरी के अंडर आता है, फिर बाद में जाकर 1971 में जाके हिमाचल प्रदेश को एक स्टेट का दर्जा मिला था। जब 1956 का स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था उस टाइम पे हिमाचल प्रदेश एक यूटी कैटेगरी में आता था।
ठीक है, next is Manas application. Manas application की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए मानस के बच्चे। मानस की फुल फॉर्म है mental health and normalcy augmentation system. भाई कोरोना के चलते आपको पता है इस पेंडेमिक में कितना कुछ लोगों ने अपनी मेंटल हेल्थ को लेके खोया है, कितने लोग मतलब एंग्जाइटी से, फ्रस्ट्रेशन से, मतलब इन सब चीज़ों से जूझे हैं, ठीक है। तो उसको ध्यान में रखते हुए ये मानस प्रोग्राम बच्चे चलाया गया। This is an app, basically consultancy app है ये, ठीक है जी। चलो जी, बहुत ही बेहतरीन। हाँ जी, तो नेक्स्ट है अपना BRICS seminar on misuse of internet by terrorist. एक बात याद रखना, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए ब्रिक्स मतलब क्या है। ब्रिक्स मतलब Brazil, Russia, India, China, South Africa, जो टॉप डेवलपिंग कंट्रीज थी उन्होंने मिलकर बनाया था ग्रुपिंग्स। इस बार की चेयरमैनशिप इंडिया के पास है, तो कोई भी ब्रिक्स की मीटिंग हुई होगी हर उसको 2021 वाले मीटिंग को चेयर करा होगा इंडिया ने, जैसे ब्रिक्स इंडिया 2021, ठीक है। तो कोई भी सेमिनार हुआ हो इंडिया ने चेयर करा है उसको, ठीक है जी। तो अभी किसके लिए हुआ था? Misuse of internet by terrorist, इस पे हुआ था, इंडिया होस्ट था। ब्रिक्स क्या है आपको ये पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, बस इतनी सी न्यूज है कि फ्लिपकार्ट ने क्लियर ट्रिप को एक्वायर कर लिया। रिसेंटली बिग ट्रैवलिंग वो company named as Cleartrip has been acquired by Flipkart, simple सी बात है। फेसबुक ने पहला रिन्यूएबल प्रोजेक्ट इंडिया का लॉन्च करा। तो जी कौन सा प्रोजेक्ट है फेसबुक का, कौन सा प्रोजेक्ट है? अच्छा एक बात और याद रखना, जो मेरे एमसीक्यूज होंगे, आपको दो चीजें आपको करंट अफेयर में करनी है, एक आपको करंट अफेयर के एमसीक्यूज करने हैं और एक आपको करंट अफेयर की ये मैराथन्स कर लेनी है। एमसीक्यूज में लगातार स्पेशल क्लासेस में लगाऊंगा, बहुत सारी चीजें छोटी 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 ऐसी चीजें हैं जो मैं इसमें नहीं कवर करा रहा हूँ, वो कवर मैं वहां करा दूंगा, ठीक है। तो ये दो चीजें कर लोगे मेरे अकॉर्डिंग करंट अफेयर का मामला एकदम ओपी हो जाना है। तो फेसबुक का फर्स्ट रिन्यूएबल प्रोजेक्ट इंडिया में कहां पर हुआ बच्चे? कर्नाटका में है ये, ठीक है। एक लोकल फर्म है क्लीनमैक्स, उसके साथ ही करने वाले हैं। Facebook and CleanMax will work together to generate renewable energy, ठीक है। तो पता लग गया रिन्यूएबल एनर्जी का प्रोजेक्ट है, 2022 से स्टार्ट होगा, कर्नाटका में कर रहा है, लोकल फर्म कौन सी है आपको पता लग गया। Green corridor created to supply oxygen tankers to city hospital. जब आपको पता होगा कोरोना की सेकेंड वेव थी, उस टाइम पे बहुत जबरदस्त किल्लत पड़ी थी ऑक्सीजन की, ठीक है। तो उसकी वजह से एक ग्रीन कॉरिडोर बनाया गया था बच्चे पूरे देश में ना, अलग अलग जगह पे ग्रीन कॉरिडोर की मतलब एक कॉरिडोर अलग से छोड़ा गया था for ambulances, for oxygen supply. तो आपको पता होना चाहिए ग्रीन कॉरिडोर मतलब क्या है। चलो जी, बहुत ही बेहतरीन। एक था India H two alliance, I H two alliance. Global energy and industry majors have come together to form a new energy transition coalition that is known as India H two alliance. क्या काम है इसका? ये हाइड्रोजन टेक्नोलॉजीज पे जितनी ज्यादा रिसर्च हो सके, उसको आप मतलब पब्लिसिटी कर सके, लोगों को बता जाए जा सके, इसके लिए आई एच टू ये ये साइन करा गया है। किसका initiative? Reliance Industries and Chart Industry Alliance का ये इनिशिएटिव है। बेसिकली है क्या कि हाइड्रोजन ट्रांसपोर्टेशन से लेके हाइड्रोजन स्टोरेज से लेके हाइड्रोजन को प्रेशराइज फॉर्म में, लिक्विफाइड फॉर्म में कैसे स्टोर कर सकते हैं, इस चीज को लेके ये I H two A alliance है। पूरा मैंने लिख दिया है कि क्या है, मतलब hydrogen, hydrogen, hydrogen development, hydrogen related industry development, सब कुछ, ठीक है जी। ग्रीन हाइड्रोजन बहुत न्यूज में है। ग्रीन हाइड्रोजन कौन सी होती है? जो नॉन फॉसिल सोर्सेज से मिल बनती है, that is green hydrogen. Blue hydrogen जो बनती है splitting of natural resources into carbon dioxide and hydrogen. तो ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा, ये उधर कैसे चला गया, एक सेकंड रुक जाओ, ये ना थोड़ा बहुत परेशानी, थोड़ी बहुत परेशानी होती रहती है इसमें। चलो जी, okay. Next is International Monetary Fund IMF release करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। पहली बात तो यही न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन रिलीज करता है, तो it has been release by बच्चे आईएमएफ। आईएमएफ रिलीज करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ठीक है। अरे यार फिर उधर चला गया <laughs> चलो यहीं से कर लेते हैं। तो जी ओके, इस बार की थीम मतलब टाइटल क्या था? मैनेजिंग डाइवर्जेंट रिकवरीज। आपको होमवर्क में मुझे ये बताना है कि वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहां पर है। आपको दोनों, अच्छा ये मैं दोनों एक साथ इसलिए पूछ रहा हूं बिकॉज दोनों का हेडक्वार्टर एक साथ है। तो जी आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है वो आपको बताना है। क्या रिपोर्ट थी? रिपोर्ट ये थी कि यूके यूएस जबरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं बच्चे वैक्सीनेशन ड्राइव में, ठीक है। चाइना अपना वापस लौट गया है प्री कोविड उस पे, जहां उसकी जीडीपी, मतलब अब मैंने आपको बीच में पहले ही बताया था करंट अफेयर में कि चाइना ने सबसे फास्ट रिकवर करा है, जो कि वही करता धरता है इसका, ठीक है, सबसे फास्ट उसने रिकवर करा है। और देख लो अल्टीमेटली क्या ही हो गया, ठीक है। आईएमएफ के बारे में कुछ कुछ बातें हैं, 1949 फलाना ढिमकाना, हेडक्वार्टर में नहीं लिखा हुआ, आपसे पूछा है। वर्ल्ड हेल्थ डे अप्रैल 7 को वो करा जाता है, ऑर्गेनाइज करा जाता है बच्चे वर्ल्ड हेल्थ डे। तो आपको इस बार की थीम पता होनी चाहिए क्या थी, building a fairer healthier world for everyone. इस बार के लिए थीम इंपॉर्टेंट है बिकॉज हेल्थ हेल्थ इतना हुआ है इस बार के टाइम पे, तो वर्ल्ड हेल्थ डे का आपको डे पता होना चाहिए, थीम पता होनी चाहिए, डब्ल्यू एच ओ द्वारा ऑर्गेनाइज कराया जाने वाला वर्ल्ड हेल्थ, ठीक है। उत्तर प्रदेश क्वेश्चन आ सकता है कौन सी स्टेट ने ये प्रोग्राम स्टार्ट करा है, तो उत्तर प्रदेश ने स्टार्ट करा है regulation of urban premises tenancy, ठीक है, कि भाई जितने भी लोग रहेंगे ना, मतलब रेंट वेंट पे जितने भी लोग रहेंगे, प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट वगैरह बनेगा ओनर एंड टेनेंट के बीच में, ताकि उनके बीच में डिस्प्यूट कम से कम हो, ठीक है। इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ एमओयू साइन साइन करा है for academic and research cooperation? तो पेपर में सीधा सीधा क्वेश्चन इतना आएगा, तो इंडिया ने करा है जापान के साथ। जापान इंडिया के रिलेशन में आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं फिर, ठीक है, कि जापान इंडिया के बीच में क्या रिलेशन है। आईएनएस सर्वेक्षक, इसने करा joint hydrographic survey in Mauritius. Paper में दो टाइप के प्रश्न बन सकता है। अभी रिसेंटली कौन सी कंट्री में इंडिया ने हाइड्रोग्राफिक सर्वे करा है जी? मॉरिशियस में करा है। कौन सी आईएनएस ने पार्टिसिपेट करा? तो आईएनएस सर्वेक्षक ने पार्टिसिपेट करा बच्चे। This is kind of important. S Raman ये नए चेयरमैन एंड एमडी होंगे सिडबी के।
ने। अच्छा, आपको सिडबी का हेडक्वार्टर मुझे बता देना कि सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है। एस रमन मैंने आपको वो बता दिया है। Next is World Bank and IMF ने मिलकर लॉन्च करा है climate change platform for poor countries, ठीक है। तो पेपर में इंपॉर्टेंट प्रश्न कि किसने लॉन्च करा है climate change for climate change platform for poor countries, तो वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ ने लॉन्च करा है बच्चे, ठीक है। अच्छा, वर्ल्ड बैंक के बारे में कुछ बातें हैं आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, ये हेडक्वार्टर भी लिख दिया है, वाह, ठीक है। कुछ होमवर्क करने देना हो ना तो फिर मैं ही नहीं करने देता, बाद में कभी ना कभी उसी का आंसर मैं बता देता हूँ, ठीक है। चलो चलो जो भी है। अच्छा हाँ जी, current president of World Bank है डेविड मालपास। पेपर में प्रश्न आ सकता है इसलिए मैंने कर दिया। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी, 1944 में फाउंड हुआ था। वर्ल्ड बैंक 189 मेंबर्स है। काम क्या है? पूरे वर्ल्ड में पॉवर्टी कम करना इसका टारगेट है बच्चे वर्ल्ड बैंक का। ओके मेज, अच्छा पांच, अच्छा वर्ल्ड बैंक और वर्ल्ड बैंक ग्रुप अलग अलग है, ये दो मिला के आईबीआरडी आईडीए मिला के बनाते हैं बच्चे वर्ल्ड बैंक, ये पांच मिला के बनाते हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप। नाम से पढ़ोगे समझ में आ जाएगा क्या है। India is not a part of this fifth one, ठीक है जी। ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि हम एक सेकंड बायोस्फीयर रिजर्व प्रपोज कर रहे हैं। पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो कि उनका सिंपलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व है वो ऑलरेडी है उनके पास। इन्होंने बोला है एक और महेंद्रगिरी जो बायोस्फीयर रिजर्व है, महेंद्रगिरी जो हिल्स है, ये वाला एरिया है, इसको हम बायोस्फीयर रिजर्व बनाना चाह रहे हैं, ये प्रपोज करा गया है, ठीक है जी। चलो जी, आपने सुना होगा सुएज कनाल ब्लॉक हो गई थी, सुएज कनाल ब्लॉक हो गई थी, ठीक है। तो कौन सा कंटेनर था जिसने सुएज कनाल को ब्लॉक करा था? तो एवरग्रीन कंटेनर था जिसने सुएज कनाल को ब्लॉक करा था। पेपर का प्रश्न है ये कौन सी कंट्री का था, ये कौन सी कंट्री, नहीं पेपर का नहीं तुम्हारा प्रश्न है कौन सी कंट्री का था, ठीक है, ये आपको बताना है। इसकी वजह से बहुत जबरदस्त नुकसान हुआ था। सुएज कनाल कनाल के लोकेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये एक तरीके से एशिया को जोड़ती है यूरोप से, रेड सी को जोड़ती है मेडिटेरियन सी से, तो ताकि ये रास्ता अपने लिए खुल सके, ठीक है। तो जितने भी यहाँ से एशिया से ट्रेड हो रहा होता है वाया सुएज कनाल हो रहा होता है, इतना जबरदस्त ब्लॉकेड हुआ कि बहुत जबरदस्त नुकसान हुआ पूरे वर्ल्ड का, हमारा नहीं पूरे वर्ल्ड का। इंडिया का बिगेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्लांट कहाँ पे बना है बच्चे? बना है रामागुंडम तेलंगाना में। हंड्रेड मेगावाट का ये प्लांट है बच्चे, बहुत ही बेहतरीन ये है। PM Svanidhi scheme, PM Svanidhi scheme किस लिए है बच्चे? ये 2020 में लॉन्च करी गई थी। ये क्या है, जितने भी स्ट्रीट वेंडर्स है जो ठेले वेले लगाते हैं, जो कोविड के चलते बहुत ही ज्यादा इफेक्ट हुए, उनको लोन देने की वो है, दस हजार रुपये तक का लोन दे दिया जाएगा और सरकार उसमें हेल्प करेगी। PM Svanidhi. Police and crime bill, paper में प्रश्न आ सकता है, पुलिस एंड क्राइम बिल कहाँ पे चल रहा था? तो बच्चे यूके में हो रहा था, इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट हो रहा था। क्या है ये बिल? ये बिल कहता है, सिंपल सा फंडा है, बिल कहता है कि जब ये होते हैं ना प्रोटेस्ट वगैरह होते हैं तो पुलिस को ज़्यादा पावर बेसिकली ये बिल दे रहा है, पुलिस को ज़्यादा पावर बेसिकली बिल दे रहा है, तो उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट हो रही है। तो प्रोटेस्ट का नाम था किल द बिल प्रोटेस्ट। चलो जी, मियामी ओपन ने हुबर्ट हुरकाउज जो पोलैंड के हैं उन्होंने इसको जीता है मियामी ओपन को। आ, किसके अगेंस्ट खेल रहे थे? जानिक सिनर के अगेंस्ट खेल रहे थे, बाई चांस मतलब हो पाए तो, ठीक है। ये पोलैंड के पहले मास्टर बने हैं, इसलिए मतलब kind of very very important, ठीक है जी। आईआईटी कानपुर ने डेवलप करी है टच सेंसिटिव वॉच, जो विजुअली इंपेयर्ड बंदे होते हैं उनके लिए टच सेंसिटिव वॉच डेवलप करी है, ठीक है। तो किसने करी है बच्चे? ये आईआईटी कानपुर ने करी है। बस इतना ही करंट अफेयर आपके लगेगा। संकल्प से सिद्धि ये क्या है, ये किसने लॉन्च करी? पीछे छिप गया, लॉन्च बाय ट्राइफेड। ट्राइफेड की फुल फॉर्म में tribal cooperative marketing development federation of India, इन्होंने लॉन्च करी है बच्चे संकल्प से सिद्धि कैंपेन। ये क्या है? ये हंड्रेड डे की ड्राइव है। इसमें क्या है? It's motto to activate one Dhan Kendra, one Dhan Vikas Kendra, one से आने वाला धन, जो वन से आने वाले प्रोडक्ट्स है उसके बारे में अवेयरनेस फैलाना, ताकि जो ट्राइबल लोग हैं उनका मतलब जीवनचर्या अच्छे से चल सके। तो दिस इज संकल्प से सिद्धि एक अवेयरनेस कैंपेन ड्राइव है बच्चे। चलो जी, इंडिया ने इथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर नया रिकॉर्ड सेट करा, 7.2 परसेंट कर दिया था। इसके बाद अपना टारगेट है 10 परसेंट का बच्चे इसको, फिर उसके बाद अपने टारगेट बढ़ा लेंगे। इथेनॉल ब्लेंडिंग क्या है भाई, हम नॉर्मल पेट्रोल यूज़ करते हैं, बाहर से आपको पता है कि अपना 90 परसेंट ऑफ जो कंजम्पशन है वो बाहर से ही आती है। तो हम अब हमने क्या स्टार्ट कर दिया, ब्लेंडिंग स्टार्ट कर दिया। उसमें अगर हम इथेनॉल मिलाने लग जाएंगे, इथेनॉल जो कि नॉर्मल जैसे मान लो शुगर केन वगैरह सब्जी वगैरह ख़राब हो जाए उन सबसे बन जाता है, उसकी ब्लेंडिंग करेंगे हम इथेनॉल की, तो ना तो उसकी एफिशिएंसी पे या एवरेज पे फ़र्क पड़ रहा है और ओवरऑल उसकी कंजम्पशन कम हो रही है, पोल्यूशन पोल्यूशन कम हो रहा है। तो ये अपना इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम हम चला रहे हैं, धीरे धीरे इसमें हम आ, वो ब्लेंडिंग की लिमिट बढ़ाए जा रहे हैं। टेन परसेंट तक का फिलहाल अपना रिसेंट टारगेट है, ठीक है। इथेनॉल बताया मैंने, शुगर केन, मेज, वीट, इन सबको गला के फर्मेंटेशन प्रोग्राम प्रोसेस से बनाया जा सकता है। World highest bridge Chenab river पे, चेनाब ब्रिज आर क्लोजर, ये देखो ये पूरा ब्रिज है, वेरी मतलब ब्यूटीफुल, ठीक है। तो ये कौन से रेलवे रूट का वो बनेगा बच्चे? This this would be Udhampur Srinagar Baramulla project का ये पार्ट बनेगा, ठीक है जी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनजेन्युइटी हेलीकॉप्टर क्या है, न्यूज़ में रहा था काफी बच्चे, what is Ingenuity helicopter? ये बेसिकली मार्स के सरफेस पे भेजा गया एक मिशन है इनजेन्युइटी हेलीकॉप्टर। इस हेलीकॉप्टर का वेट है 1.8 केजी, ठीक है। तो बेसिकली इसका टारगेट क्या है, मतलब चैलेंज, मतलब वहाँ पे जो भी टेरिटरी वगैरह है उसकी फोटोग्राफ्स वगैरह ये सब लेना है। सोलर पावर्ड पूरा व्हीकल है ये, और और भी बहुत सारी इसकी खूबी है, बट इतना ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि इंजेन्युइटी हेलीकॉप्टर किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। मार्च 2020 मिशन के अंतर्गत ये इंजेन्युइटी प्रोग्राम भेजा गया था। Chief justice of India justice Ramana, N V Ramana, ये आज के टाइम पे इंडिया के चीफ जस्टिस है। आपको पता होना चाहिए आज के टाइम पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में टोटल 34 जजेस है, 34 में 33 प्लस में 1, 1 इज चीफ जस्टिस और 33 नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट के जज। इसकी अपॉइंटमेंट करता है बच्चे president, chief justice of India की अपॉइंटमेंट करता है प्रेसिडेंट। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस 124 से लेकर 147 तक सुप्रीम कोर्ट की बात करता है हमारा संविधान। आर्टिकल 124 बोलता है there should be supreme court of India. Supreme court of India की सीट आज के टाइम पे दिल्ली है, ये सीट चेंज हो सकती है बच्चे। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अगर प्रेसिडेंट से परमिशन लेके इस सीट को चेंज करना चाहे तो चेंज कर सकता है, ठीक है। ओहो चलो, इस तरीके से अप्रैल के करंट अफेयर की हमने समाप्ति कर दी और इसके बाद मई के, जून के, जुलाई के, अगस्त के, सितंबर के सबके करंट अफेयर आ जाएंगे। बेचैन बिल्कुल मत होना, कंपेरेटिवली अप्रैल के करंट अफेयर कम थे, मई के थोड़े से ज़्यादा होंगे। ये 127 पेज की स्लाइड है, 200 पेज की स्लाइड के आसपास रहेगी। ये वीडियो थोड़ी सी छोटी बनी है लेकिन अगली वीडियो थोड़ी सी ज़्यादा बनेगी। अप्रैल के करंट अफेयर इतने ही हैं। आपको क्या करना है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना है। इसी तरीके से बेहतरीन करंट अफेयर मैं कराता रहूँगा। इसके अलावा जो आपको काम करना है वो ये करना है कि जो एमसीक्यू सीरीज में लेकर आऊँ करंट अफेयर की, वो जरूर अटेंड करनी है। इतना कर लोगे करंट अफेयर हो जाएगा। मैंने बोला था थारा भाई जोगिंदर काम करवा देगा, बेहतरीन तरीके से करवा देगा। कोई नोट्स नहीं बनाने हैं, पीडीएफ शेयर हो जाएगी, पीडीएफ का आपको टेलीग्राम ग्रुप पे आपको देख लेना है, बस और कुछ नहीं, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।